हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और काफ़ी कंफ्यूज भी। कंफ्यूज इसलिए कि कल रात से एक जो सूचना है उन्होंने हलचल मचा के रख दी है। सूचना है BPSC TRE 3.0 नहीं, जो कि अगस्त में होने वाली थी, और ये न्यूज़ मतलब जो न्यूज़ चल रहा था उसी की कटिंग मैंने लगाई है थंबनेल में, और वीडियो के थंबनेल में आपको दिखाई भी गया है कि अब मार्च में ही परीक्षा लेने की बात कही जा रही है सरकार की तरफ से। ऐसा अभी तक बीपीएससी के द्वारा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, आयोग ने अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, लेकिन जिस तरह से हालात चल रहे हैं और न्यूज़ काफ़ी वायरल हो रही हैं, तो इससे हम भी कहीं ना कहीं ये मान कर चलते हैं कि मार्च में परीक्षा होंगी, और ये बात आपके भी जहन में बैठ गया है क्योंकि बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स इस पर यूट्यूब वीडियो डाले हैं, न्यूज़ पे आ गई हैं कि मार्च में ही तैयारी है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि इसको आचार संहिता से पहले कर लिया जाए, और अगर मार्च में बीपीएससी होंगी तो STET जो होने वाली थी मार्च में, उसको थोड़ा पीछे लिया जा रहा है, फरवरी में ही करवाने की बात कही जा रही है, ताकि 8 तक तो डमी एडमिट कार्ड की बात कही गई है, फिर उसके बाद जो भी तो हो सकता है कि 10-15 फरवरी से एग्जाम शुरू किया जाए और फरवरी में समेट लिया जाए, फिर रिजल्ट के बाद बीपीएससी वाला कर दिया जाए, क्योंकि 15 फरवरी को नोटिफिकेशन आने वाली है बीपीएससी की, ऐसा कहा जा रहा है। तो अगर ऐसा कहा जा रहा है तो इसी के लिए मैं आया हूँ आप लोगों के बीच एक सूचना लेकर के कि ये सूचना सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, ऐसा कोई अभी कंफर्म नहीं कह सकते हम, लेकिन अपनी तैयारी को हाइपर रखना होगा, क्योंकि ऐसा पहले भी हो चुका है कि एग्ज़ाम 2-3 दिन के अंदर भी लिए गए हैं, स्टेट के एग्ज़ाम ऐसे भी करवाए गए हैं, तो बीपीएससी के भी हो सकते हैं, क्योंकि सरकार की मंशा और अच्छी भी है। अगर हो जाती है तो जो 2.0 में भाषा के कारण कुछ मार्क्स के कारण रह गए उन सब के लिए सोने पे सुहागा हो जाएगा। लेकिन अब कंफ्यूजन आती है कि तैयारी कैसे करें, क्या करें, नहीं करें, क्योंकि कुछ लोग तो तैयारी मतलब जो नए सिरे से कर रहे थे उनके पास वो तैयारी शुरू ही करने वाले थे, क्योंकि वो अगस्त में सोचे हुए थे, प्लान किए हुए थे। लेकिन अब थोड़े से तैयारी को थोड़े से दूसरे वे में लेके चलना होगा। कैसे लेके चलेंगे, इसलिए TEJAS ACADEMY एक नई बैच अनाउंस कर रही है STET के लिए और BPSC teacher के लिए, जो कि मार्च में कंप्लीट हो जाएंगी, है ना, मार्च से पहले ही कंप्लीट कर लिया जाएगा। और उसकी फीस भी बहुत ही नॉमिनल रखी गई है। उन तमाम फीस के तमाम बातों के बारे में फीस से रिलेटेड चर्चा भी हम करेंगे। और एक PDF मैं बना करके लाया हूँ जिसमें रूटीन पूरे दिखाए गए हैं कि कैसे हम लोग तैयारी करेंगे, उसकी डे बाय डे रूटीन हमने सेट की हुई है। ये पेज हमारे पास है और इसका एक PDF copy भी हमने दिया है जिसमें फी स्ट्रक्चर के बारे में भी मैंने बता दिया है, ठीक है, कैसे करेंगे।
जैसा कि आपको पता है कि क्लास 11th 12th में अगर कॉमर्स की बात की जाए तो कॉमर्स में अकाउंटेंसी में सीट तो काफ़ी कम आएंगी, इस बार भी हुई है। तो मेन हमारा फोकस होगा BST and EPS के बारे में। बाकी हम अकाउंट्स को भी हम कंप्लीट कर चुके हैं, पुराने बैचेस ऑलरेडी हमारे चल रहे हैं। एक नई बैचेस अनाउंस की जा रही हैं, नई बैचेस की जो टाइमिंग है वो दी गई है। नई बैचेस जो होंगी वो होंगी 31 जनवरी 2024 से, कल से, वेडनेसडे से 31 जनवरी 2024 से शुरू की जा रही है, कल से, मतलब कल से शुरू की जा रही है, जिसका टाइमिंग आपको दिया गया है। एक टाइमिंग जो दी गई है वो दी गई है 8 बजे से। बीपीएससी के जो टाइमिंग है वो bpsc TRE 3.0 की टाइमिंग दी गई है 8 बजे से लेकर के 2 बजे तक, लगभग 6 घंटे की क्लास बीपीएससी की चलने वाली है, है ना। और biharstet की क्लास 3 बजे से लेकर के 6 बजे 7 बजे जितनी बजे जितनी तक होंगी वो की जाएंगी, ठीक है। 3 से 6 तक दिया गया, उसको अगर बढ़ाया जाएगा थोड़ा सा और समय लेकर बढ़ाया जाएगा, क्योंकि समय अब ना के बराबर है और तैयारी काफ़ी करनी है, इसलिए ये रूटीन सेट करके लाई गई है, है ना। रूटीन में हम क्या कैसे कैसे करेंगे, इन तमाम बातों पर हमने चर्चा की हुई है, है ना। इस पर क्या कैसे करेंगे बीपीएससी सब, इसमें हम मेरा प्लान है कि जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर उसको डिस्कस करेंगे, और जो जो इंपॉर्टेंट मतलब एग्जाम से बिल्कुल कनेक्ट करने वाला पॉइंट है उसको डिस्कस करेंगे। और टेस्ट भी बीच बीच में चलती रहेंगी, जितने भी रविवार होंगे छुट्टी का दिन होगा, क्योंकि जानबे करते हैं कि सरस्वती पूजा आने वाला है, उसमें छुट्टी होगी, तो वो जितनी भी दिन छुट्टी, मतलब जो भी दिन छुट्टी की बात रही गई है, रविवार हो गई है, उस दिन सब में टेस्ट डाल दिया गया है, टेस्ट डाल दिया गया है। जिसमें अगर हम एस्टेट की बात करेंगे, एस्टेट की बैच 31 जनवरी शुरू होंगी और उसकी कंप्लीट की तारीख दी गई है 10 फरवरी को। 10 फरवरी को कंप्लीट हो जाएंगी और 11 को उसका फाइनल टेस्ट हो जाएगा। इस बीच में 2 टेस्ट होंगे, एक मिड टर्म टेस्ट होंगे स्टेट के और एक फाइनल टेस्ट होंगे, जो कि एक मिड टर्म टेस्ट होंगे 4 फरवरी को एंड जो फाइनल टेस्ट होंगे वो हो गया 11 फरवरी को। 2 टाइम टेस्ट होंगे और इस समय 11 फरवरी तक उसकी बैच कंप्लीट कर दी जाएगी। अब एग्जाम 15 से ले तो भी ठीक है, 11 से ले 10 से ले तब भी ठीक है, उनको कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल भी, हम अपने तरफ से क्लियर आउट रहेंगे। बाकी अगर एग्जाम की तारीख बढ़ती है तो उसमें आपको हेल्प की जाएंगी, ऐसा किसी नहीं छोड़ दिया जाएगा, हेल्प की जाएंगी, है ना। ऐसा हमने पहले से प्री डेटा माइंड करके 2-3 दिन हमने गैप में रखा है, क्योंकि 15 अगर फरवरी से होती है तो 2-3 दिन हमारे पास क्या होने चाहिए, पास में कवर अप होने चाहिए, टाइम कवर होने चाहिए, टाइम कवर करके। यहाँ पर अगर बीपीएससी की बात करेंगे तो बीपीएससी में 4 फरवरी को एक टेस्ट होगा, है ना, बीच बीच में टेस्ट एंड SST को भी डिस्कस किए जाएंगे, जीएस के भी, SST के सर आ रहे हैं वो डिस्कस करेंगे, मैम रहेंगे वो डिस्कस करेंगे आपके साथ पूरे क्वेश्चंस को, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को, कैसे क्वेश्चन करना चाहिए, कहाँ से क्वेश्चन होते हैं, तमाम बातों के बारे में। बाकी BST और EPS हम डिस्कस करेंगे, कंटेंट भी चैप्टर वाइज MCQ भी करेंगे, कंटेंट वाइज MCQ करेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर्स करेंगे एंड टेस्ट भी करेंगे। इन तमाम चीज़ों को हमने रूटीन में बताया हुआ है। ये PDF हमारे टेलीग्राम चैनल पर दे दिया जाएगा, इवन हम व्हाट्सएप ग्रुप जो हमारा फ्री चलता है वहाँ भी दे दिया जाएगा, और इस वीडियो को भी हम दोनों जगह फेसबुक और यूट्यूब दोनों पे अपलोड कर रहे हैं। आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे।
और जो दरभंगा के आसपास के क्षेत्र के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो ऑनलाइन इससे बड़े प्लेटफॉर्म नहीं होने वाला है। और फीस भी सुनेंगे ना तो दंग रह जाएंगे, फीस भी अगर सुनाऊंगा दंग रह जाएंगे जो मैनेजमेंट ने फीस तय की है, ठीक है, ना के बराबर फीस ली जा रही है और बिल्कुल कंप्लीट तैयारी की जा रही है। जैसा कि आप जानते ही हैं पिछले साल लगभग 14-15 मतलब लगभग 20 के कम एक बार रिजल्ट है, 15 तो महीने कहीं पिक्चर्स जिसके आगे हैं उनके फोटोज लगे होंगे पोस्टर्स पे, कुछ के पिक्चर्स नहीं लगे हैं, है ना। तो लगभग 15-20 रिजल्ट्स हैं। अच्छे तरीके से हमने प्रिपेयर किया था, इस बार भी अच्छे से करेंगे और अच्छे खासे रिजल्ट लाएंगे। बस आपके सपोर्ट, सहयोग और प्यार की ज़रूरत है, ठीक है। चलिए चलते हैं थोड़ा फीस के बारे में। फीस के बारे में अगर बात करेंगे तो फीस STET का जो रहने वाला है कंपलसरी पेपर जो कि कंपलसरी पेपर मतलब जिसमें teaching aptitude, mathematical reasoning, research, GS ये सारी चीज़ें आती हैं, उसकी जो फीस रहने वाली है ओनली 199, 199 रुपये, केवल 199 रुपये। 200 का नाश्ता कर लेते हैं, 199 रुपये में यहाँ पर कोर्स बिक रही है, 199। ये कोर्स सारे के सारे प्राइसेस शाम से रिफ्लेक्ट होने लगेंगे एप्लीकेशन पर, आप जहाँ पर जाकर परचेज कर सकते हैं। एप्लीकेशन के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हैं। बाकी उसमें कंटेंट ऐड किया जा रहा है धीरे धीरे करके, कल से क्लासेस चलेंगे तो वो दिखने लगेंगे। कॉमर्स के क्लास प्लस नोट्स STET के लिए 499 रुपये, 499, कितने? 499 रुपये। जी हाँ, 500 रुपये। 500 में एक मोटी किताब खरीदेंगे, यहाँ पर पूरा कोर्स बिक रहा है जिसमें यूनिट नंबर 1 से लेकर यूनिट नंबर 8 तक पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। चलिए BPSC TRE 3.0 में GS अगर कोई पढ़ेंगे तो उनको 999 रुपये लगेगा, क्लास प्लस नोट्स दोनों इसमें, टेस्ट भी उसी में। इसके बाद GS plus commerce बात करेंगे, BST EPS 1999, 1999 रुपये। अगर किसी को BST EPS दोनों को पढ़ना है, GS को पढ़ना है तो उनको देनी पड़ेगी 1999 रुपये। GS plus commerce में केवल खाली BST करेंगे 999 रुपये, GS plus commerce में केवल EPS करेंगे 999 रुपये। GS plus SST portions, SST जो क्लास 6 to 8, 9 10th रहेंगे उनको लगेंगे 1999 रुपये, 1999 रुपये लगेंगे, ठीक है। तो ये है तगड़ी फीस, इससे कम फीस किसी प्लेटफॉर्म पर आपको नहीं मिलना, ये दावे के साथ कह सकता हूँ। इसकी वीडियो आपको कुछ वीडियो यूट्यूब के ऊपर भी मिल जाएंगी, आप वहाँ पर देख सकते हैं डेमो, और डेमो के लिए और भी वीडियोस अपलोडेड हैं यूट्यूब पर, आप जाकर के वहाँ देखिए, है ना। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं वीडियो को तो आप यूट्यूब का लिंक दिया रहेगा, आप जाकर देख सकते हैं। एंड अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को विजिट करिए, वहाँ पर लाइक करिए, और बहुत सारे जो स्टूडेंट्स पास किए हैं उनके इंटरव्यू भी हैं, आप उसको भी देख सकते हैं।
लेकिन एक बार बिल्कुल विश्वास के साथ, पेशेंस के साथ जुड़िए हमारे साथ और अच्छे से तैयारी करिए और अपने जो शिक्षक बनने के सपने हैं उसको साकार करिए। जितने इस पर ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। और ये फीस कुछ दिनों के लिए रखी गई है ऑफर्स के तहत, फटाफट इसमें एनरोल करेंगे और ज्वाइन हो जाएंगे, ठीक है। कल से क्लासेस चलने वाली हैं। बाकी किसी भी तरीके की जानकारी और भी जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं। कॉलिंग के लिए नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर जो वीडियो में एरो चल रहा होगा वहाँ पर नंबर रिफ्लेक्ट हो रहे होंगे, आप वहाँ पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, हमारे साथ जानकारी ले सकते हैं। और इसका जो पूरा रूटीन का PDF है वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर, व्हाट्सअप ग्रुप में दे देता हूँ, आप वहाँ से ले सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं कल क्लास के साथ नए जोश के साथ। तो बिल्कुल हिम्मत नहीं हारनी है और धैर्य के साथ तैयारी करते रहनी है।